Instagram account को delete करने के लिए Instagram में दो method दिये गए हैं आप चाहें तो अपना account permanently delete भी कर सकते हैं या फिर Instagram account को temporarily disable भी कर सकते हैं ये आप अपनी ज़रुवत के हिसाब से choose कर सकते हैं लेकिन आज की इस वीडियो में हम जानेंगे Instagram account को permanently delete कैसे करें अगर आप Instagram account को temporarily disable करना चाहते हैं तो आप हमारी दूसरी वीडियो को देख सकते हैं जिसका लिंग आपको वीडियो को description और first comment मिल जाएगा तो अगर आप Instagram account कभी भी use नहीं करना चाहते हैं और उसे हमेशा हमेशा के लिए delete करना चाहते हैं ताकि कोई भी इनसान उस account के photos, videos आदी को ना देख सके तो आप Instagram account को permanently delete कर सकते हैं लेकिन याद रखें कि इस process को करने के बाद आप कभी भी अपना account वापस नहीं ला सकते हैं और आपके Instagram account के photos, videos, follower, like, comments को भी recover नहीं कर पाएंगे तो चलिए भी इना time के में वीडियो को start करते हैं और जानते हैं Instagram account को permanently delete कैसे करें तो वीडियो को start करने से पहले अगर आपने भी तक इस वीडियो को लाइक नहीं के तो लाइक कर दीजिए और इस चैनल को सब्राइब करके बेल आगन पर क्लिक कर लीजिए Instagram account को permanently delete कैसे करें तो इसके लिए आपको सबसे पहले Instagram account में login कर लेना है आपका account login होना चाहिए अगर login नहीं है तो username और password डाल के login कर लेंगे इसके बाद आपको अपने profile पर type करना है और setting पर चले जाना है setting के option पर जाने के बाद आपको help का option मिलेगा यहां पर आपको click करना है help पर click करने के बाद आपके सामने एक नहा page open होगा यहां पर आपको help sender के option पर click कर लेना है इसके बाद manage your account के option पर click कर लेना है इसके नीचे आपको मिल जाएगा delete your account इस पर आपको click कर लेना है इसके बाद आपके सामने एक नया पेज ओपिन हो जागा यहां पर आपको delete your account पर क्लिक कर लेना है इसके बाद आपके सामने delete your account पेज का option आजाएगा यहां पर आपसे आपका account delete करने का reason पूछा जाएगा तो यहां पर आपको कोई भी एक reason को select कर लेना है इसके बाद यहाँ पर अपने account का password इंटर करेंगे और अगर आपको password याद नहीं है तो आप forget password पर क्लिक करके अपना password बना सकते हैं नहीं तो आप हमारी इस वीडियो को देख सकते हैं इस कलिंग आपको वीडियो डिस्क्रिप्सन और comment बॉक्स में मिल जाएगा इसके नीचे आपको मिल जाएगा delete your account इस पर आपको click कर लेना है अब आपको एक date दे जाएगी इस date के बाद आपका account permanently delete कर दिया जाएगा अब आपको जो भी date दी जाएगी उस date के अंदर Instagram account को कभी भी login नहीं करना है उस date के अंदर अगर आप Instagram account को फिर से login करोगे तो आपका account फिर से activate हो जाएगा और आपको फिर से पूरा process करना पड़ेगा तो आज के बिस नहीं I hope आपको पसंद आयोगी वीडियो अच्छे लगी हो तो लाइक कर दीजिए और इस वीडियो को ज्यादा से यदा शेयर कर दीजिए और मुझे कम्योंने जुरूर बता है कि आपको फिरो कैसी लगी इसी के साथ अगर आपने अभी तक हमारे वीडियो चैनल को सब्सक्राइब नहीं चाहे तो भी सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल लागन बेकलिक करना बिल्कुल ना बुरिएगा ताकि अब यह कोई नए वीडियो का प्लोट करें तो आपका हमारे वीडियो सबसे पहले मिल जाए मिलते अगले वीडियो में ठ्रैक पॉचिंग दिस वीडियो